नमस्कार दोस्तू पिसले कुछ दिनों से सोशल मीडिया के दो हाथियों के बीच में एक युद छिड़ा हुआ है एक अपने आपको इंडिया का सबसे बड़ा बिजनेस कोच कहता है तो दूसरा भारत का सबसे बड़ा मॉटिवेशनल और लाइफ कोच होने का दावा करता है लड़ाई इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि दोनों लोग खुल कर आमने सामने आ चुके हैं और उनके फैंस भी आपस में बहस और गाली गलोच कनने में लगे हुए हैं सो कोल्ड बिजनिस कोच के द्वारा एक आनलाइन कोर्स चलाया जा रहा है जिसे मॉटिवेशनल स्पीकर द्वारा भारत का सबसे बड़ा आनलाइन फ्रॉड या स्केम कहा जा रहा है ये बिजनिस कोच है डॉक्टर विवेख बिंदरा जिनके यूट्यूब चैनल पर 21 मिलियन से ज़्यादा सबस्क्राइबर है भारत ही नहीं बलकि भारत के बहार भी बड़े बिजनिस कोच में से एक है डॉक्टर विवेख बिंदरा पर आरोप लगाया गया है कि वो ऑनलाइन कोर्स बेचने के लिए ये दावा करते हैं कि उनके कोर्स को खरीद कर उससे सीख कर कोई भी इनसान, कोई भी आम इनसान, बिजनिसमेन या एंटपनियोर बन सकता है और लाखों रुपे हर महीने कमा सकता है इस कोर्स की कीमत 30 या 35 जार रुपे से लेकर 15 लाख रुपे तक है इस फ्रोड या घुटाले को सबसे पहले उजागर किया है संदीप महेश्वरी ने अपने चैनल पर दरसल उनके चैनल पर एक वेक्ति आया जिसने बताया कि उसने कुछ समय पहले एक ओनलाइन कोर्स खरीदा था जिसकी कीमत थी 50,000 रुपे और कोर्स खरीदने से पहले दावा किया गया कि कोर्स खरीदने के बाद उसे जो कुछ सीखाय जाएगा या जो कुछ उसमें से वो सीखेगा उससे वो एक बड़ा business plan बन जाएगा और लाखो रुपे हर महीने कमाएगा लेकिन उसे course खरीदने के बाद कुछ भी नया सीखने को नहीं मिला और जब उसने अपने पैसे वापिस मांगे तो बोला गया कि इस course को किसी आगे दूसरे बंदे को सेल कर दो और जो नया इंसान इस course को खरीदेगा उसमें से हम तुमें commission देंगे इस तरह तुम अपना दिया हुआ amount recover कर पाओगे और तुम भी हर महीने income कर पाओगे ऐसे ही इस fake और fraud course को बेचने के लिए एक chain बंती चली गई और सभी victim अपने 30,000, 40,000 या 50,000 रुपयों को वसूलने के लिए एक दूसरे इंसान को course भीजते रहे और उनको सेल करवाते रहे लेकिन उन लोगों के द्वारा course बेचने के बाद भी उनका खुद का पैसा तो वसूल नहीं हुआ लेकिन विवेक बिंद्रा का जो course है वो आगे सेल होता गया और उनकी खुद की income यानि की विवेक बिंद्रा की income बढ़ती चली गई संदीप महिश्वरी ने अपने चैनल पर इस पूरे scam को 500 करोड रुपे का scam बोला है जबकि अगर पूरे amount को जोडा जाए तो ये 800 करोड से ज़ादा का scam बनता है एक ऐसा course जिसको खरीदने के बाद आपको ना तो कुछ भी नया सीखने को मिलता है और ना ही आप उससे business man बनते हैं लेकिन फिर भी उसकी कीमत होती है 50,000 रुपे से 40-50,000 से लेकर कैई लाख रुपे और ये एक अकेला ऐसा इंसान नहीं था जिसने इस fraud course को बेचने के लिए एक chain बनाई या जिसने अपना amount वापस मांगा या जिसने अपने amount को recover करने की कोशिस की ऐसे हजारों लोग थे और उन्हीं हजारों लोगों ने ये chain बढ़ाते बढ़ाते लाखों तक पहुँचा दी इस खुलासे के बाद संदीप महिश्वरी ने एक अलग से वीडियो बनाई जिसमें इस पूरे गोटाले पर खुल कर बात की लेकिन गौर करने वाली बात ये थी कि संदीप महिश्वरी ने अपने पूरे वीडियो में किसी भी इंसान का नाम नहीं लिया उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि जो नौलेज आपको किताबों से यूट्यूब से फिरी में मिल सकती है या कुछ थोड़े से पैसे दे कर मिल सकती है उसके लिए आपको 50,000, 1,500,000 रुपे जैसी बड़ी रकम खर्च करने की आखिर जरुवत क्या है और जो लोग ऐसे कोर्स बेच रहे हैं लोगों को पागल बना रहे हैं वो लोग फ्रॉड है स्केम कर रहे हैं उस कोर्स का अगर 50,000 रुपे एवरेज अमाउंट लगाया जाए और जिस तरह विक्तिम ने बताया कि लगबग सवालाख लोग रईष्टर्ड थे ग्रूप में, वाट्सप ग्रूप में तो तब भी एक सवालाख लोगों का ये जो एमाउंट है 50,000 रुपे कोर्स के हिसाब से, 500 करोड तो एमाउंट बनता ही है, एक लाख लोगों का, लेकिन अगर इसको 70,000, 80,000 या एक लाख में भी बीचा गया, उसको भी अगर एड किया जाए, तो ये टोटल एमाउंट बन एसी knowledge या ऐसा topic हो, जिस पर विवेक बिंद्रा ने अपना कोई ना कोई कोर्स बना कर लोगों को नाचेप रखाओ, विवेक बिंद्रा अपनी हर वीडियो में किसी ना किसी कोर्स को रिकमंट करते दिखते हैं, संदीप महिश्वरी ने इसी तरह के fraud मामलों पर खुल कर कहा कि इस तरह की जो भी knowledge अपने कोर्स में 1000 लाखो रुपे की fees लेकर दे रहा है, तो वो पूरी तरह से गलत है, fraud है और ये पूरी तरह से एक बड़ा scam है, क्योंकि इस तरह की जानकारी किसी भी इनसान को किताबों से, 100-200 रुपे की किताबे आती है, किताबों से, या YouTube की है, वो भी in fraud में फस्ते जा रहे हैं, मैं personally भी डॉक्टर विवेक बिंदरा की वीडियो को देखता रहा हूं, और मुझे भी कही न कहीं ये बात हमेशा खटकती थी, कि क्यों हर चीज के लिए एक अलग से course बना के रखा हुआ है, क्यों हर वीडियो में ये बंदा अपना कि किसी course को recommend करता रहता है, उधारन के लिए विवेक बिंदरा एक motivational और business coach है, लेकिन विवेक बिंदरा ने stock market और cryptocurrency पर धेर सारे courses launch कर रखे हैं, जबकि खुद विवेक बिंदरा कभी भी trader नहीं रहे, ये बात सिर्फ विवेक बिंदरा तक ही सीमित नहीं है, आज हर तीसरा influencer य YouTuber ऐसे ही धेरो course बनाकर लोगों का चनौतिया काट रहा है, कोई YouTuber बनाने के नाम पर, तो कोई ट्रेडिंग सिखाने के नाम पर, तो कोई घर बैठे पैसे कमाने के नाम पर आपका फुद्दू काट रहा है, आज कल तो मार्गेट में नया course चलन में है, और ये नया course है, आप को AI की Deep Knowledge देने का वादा करता है, इसमें आपको बताया जाएगा कि आप AI का यूज अपने रोज मर्रा के कामों में कैसे कर सकते हैं, और इस चीज को सिखाने के लिए आपसे 1000 रुपे की Demand होती है, फीस के नाम पर, आज आब YouTube, Google या दूसरे प्लेटफॉर्म पर हर दूसरी तीसरी एड या वीडियो में एक नए कोर्स को सीखने की या सिखाने की बात सुन रहे होंगे या पढ़ रहे होते हैं, जबकि आज information के यूग में ऐसी कोई भी knowledge नहीं है, ऐसी कोई भी जानकारी नहीं है, जो internet पर आपको free में available ना हो, लेकिन कुछ महा समझदार लोगों न कोई काम करें, इसके लिए कोई skill सीखें, उसे business के नाम की या professional को deep knowledge दें, और जो knowledge YouTube पर या दूसरी किसी भी channel पर free में available है, उसे बेकार समझकर वो लोग किसी ना किसी तरह से इन online courses में admission ले लेते हैं, उनको लगता है कि जो online course है, उनमें ज्यादा deep knowledge होती है, जो free में आपको knowledge मिल रही है, वो बेकार है, आजकल हर तीसरा चौथा बंदा motivational speaker बना हुआ है, हर कोई अपना course launch कर रहा है, हर कोई business करने के तरीके सिखा रहा है, घर बैटे पैसे कमाने के तरीके सिखा रहा है, लेकिन जब आप किसी course को खरीते हैं, उसको पढ़ते हैं, सुनते हैं, देखत हैं, तो पता चलता है कि आपके छोटे वाले पर बड़ा वाला कट लग चुका है, ऐजे online course की कीमत 100-200 रुपे से लेकर लाखो रुपे तक होती है, संदीप महेश्वरी ने किसी भी इनसान का नाम नहीं लिया, लेकिन विवेक बिंद्रा द्वारा अपने गुंडों को से ही लोगों को हर कोई मूर्क बना रहा है, लेकिन सबसे ज़्यादा बुरा लगता है अकेले विवेक बिंद्रा को, यानि ये वही इनसान है जो नएने online course के नाम पर लोगों की गाड़ी कमाई हडपने में लगा हुआ है, आपको बताएगी online courses या ये जो e-learning courses है, इनकी कितनी हैं, साल 2018 में छपी एक रिपोर्ट के अनुसार 190 बिलियन डॉलर का ये पूरा कारोबार था, 2018 में, लेकिन अभी अंदाजा लगाया जा रहा है कि साल 2019 तक 500 बिलियन डॉलर से ज़्यादा का ये पूरा बाजार बन जाएगा, online courses का, कमाल की बात तो ये है कि Google पर 32% से ज़्यादा website केवल online courses ही बेशने का काम करती हैं, और जो उनसे अलग website हैं, जो occasionally online course सेल करती हैं, वो अलग है, यही वजाए है कि हर 2-3 वीडियो के बाद, कोई ना कोई course, online course, trading से संबंदित, या online make money के course, add के द्वारा या वीडियो के द्वारा आज की date में देखे जा सकते है online course सेल करने वाले माफिया भी astrologer की तरह आपकी psychology के साथ में खेलते हैं, यह उनी बातों पर add या वीडियो में ज़्यादा फोकस करते हैं, जो देश में बड़ी आबादी की सबसे बड़ी problem है, जैसे आप 9-5 की job करते हैं, आप family के लिए गाड़ी या बड़ा घर खरीदना चाहते हैं, लेकिन job से इतना पैसा नहीं बचा पा रहे हैं, लगजरी life जीना चाहते हैं, लेकिन saving नहीं हो पा रही है, या आप भी अपनी side income बनाना चाहते हैं, घर बैठे पैसे कमाना चाहते हैं, या अपनी कोई passive income बनाना चाहते हैं कि आपको काम ना करना पड़े और प करते हैं कि हम घर बैटे पैसे कमाने के तरीगे बताइंगे टाइम मैनेजमेंट के भी कितने लोगों ने ओनलाइन कोर्स चला रखे हैं जिसमें यह बताया जाता है कि आप अपने 24 घंटे के हर मिनट को किस तरह से यूटिलाइज कर सकते हैं सक्सेस और अमीर लोगों के पास भी 24 घंटे होते हैं और आपके पास में भी 24 घंटे हैं फिर क्यों आपके पास में एक्स्ट्रा इंकम के लिए समय नहीं बसता ये कुछ ऐसी बाते हैं जो हमारे देश में ज्यादा तर लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, कॉमन प्रॉब्लम है ओनलाइन कोर्स सेल करने वाले लोग भी इसी मानसिक्ता पर टार्गेट करते हैं लोगों की साइकलोजी पर वहां चोट की जाती है, जहां पर वीडियो या एड देखने वाला सोचने पर मजबूर हो जाता है जिस तरह एस्ट्रोलोजी का व्यापार आज 21 सदी में भी फलफूल रहा है उसी परकार ऑनलाइन स्केम भी किये जा रहे हैं, खासकर मनी मेकिंग कोर्स और बिजनेस सम्बंदित कोर्स में संदीप महेश्वरी एक बहुत बड़ा नाम है वो इनसान अगर किसी फ्रॉड को, स्केम को उपन करता है या उसके बारे में बात करता है तो जाहिड सी बात है कि हर इनसान उनकी बात पर विश्वास करेगा और फोकस करेगा और ध्यान से सुनेगा क्योंकि वो कहीं न कहीं इन सब चीज़ों से हमेशा दूर रहने की बात करते हैं या इस तरह के स्केम में ना फसने के लिए जागरुक भी करते रहते हैं जिन आइडियाज को एक कोर्स में इखटे करके या उन्हें सेल करके आजकल लोग करोडों रुपे कमा रहे हैं उन्ही बातों को संदीप महेश्वरी जैसे लोग फिरी में अपने शो में बताते आ रहे हैं वो भी आज से नहीं पिसले क्याई सालों से एक इनसान जिस चीज़ के लिए लाखों रुपे चार्ज करता है दूसरा इनसान उसको फिरी में बांट रहा है लोगों के बीच में तो जो बिजनेस में है उसके पिछवाडे से चिंगारी निकलना नॉर्मल सी बात है विवेग बिंद्रा कोई मोटिवेशनल स्पीकर, लाइफ कोच या बिजनेस कोच नहीं है वो सिर्फ एक शातिर बिजनेस में है जो लोगों के इमोशन के साथ में खेलता है, उनका फाइदा उठाता है और फाल्तू और यूजलेस कोर्स बेच कर करोड रुपे की कमाई करता है आप मेंसे भी काफी लोगों ने ये विवाद, ये कॉंट्रोवर्सी जरूर सुनी होगी कमेंट करके बताना की आप किस के साथ हैं, मेरे या बिनोद के खेर, अभी इस वीडियो में इतना ही चल्दी मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ जैहिन जैरामजी की